नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिट्टू कुमार और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. एक बड़ी खबर आ रही है, एक बड़ी अपडेट आ रही है, देख सकते हैं, बिन गुरु ज्ञान कैसे। जी हाँ, जब तक गुरु नहीं है स्कूलों में तो बच्चों को ज्ञान कैसे मिलेगा। और शायद ये बातें बिहार के शिक्षा मंत्री नहीं समझ रहे हैं। कोरोना की दूसरी लहर के बाद स्कूल तो खुल गए, लेकिन यहाँ पढ़ाने के लिए शिक्षकों की है भारी कमी। बिहार के 20 फीसदी स्कूल एक या दो शिक्षक के भरोसे चल रहा है। सरकारी स्कूलों में दो करोड़ बच्चे, शिक्षकों के तीन लाख से अधिक अधिक पद रिक्त हैं। Case number one, case number two, case number three यहाँ देख सकते हैं। शिक्षा मंत्री विजय चौधरी से सीधी बात हुई तो क्या कहें वो हम आपको बताते हैं। हम चाहते हैं कि जल्द शिक्षक बहाल हो ताकि कमी दूर हो। तो आप चाहते कैसे हैं ये थोड़ा हमें बताइए। छः महीने या सात महीना में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने के लिए, या फिर आप नियुक्ति दे के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं? एक अभ्यर्थी को आश्वासन तो दे दीजिए। आप सीधे कहते हैं कि हम शिक्षकों की बहाली करना चाहते हैं और जो जिनका काउंसलिंग हो गया, जिनका चयन हो गया है, उनको आप नियुक्ति पत्र देना नहीं चाह रहे हैं। जल्द से जल्द उनको विद्यालय पहुंचाइए ताकि जो बच्चे आ रहे हैं उनको अच्छी पढ़ाई मिल सके, अच्छे पठन पाठन कर सके। खैर, हम तो आवाज़ उठा सकते हैं अभ्यर्थियों का। देखिए, एक बड़ी अपडेट यहाँ पे आ रहा है, वो हम आपको देने जा रहे हैं। पहला नंबर पे कहा जा रहा है, केस नंबर वन पे क्या है वो देख लेते हैं। मधुबनी के बासोपट्टी प्रखंड के खौना पंचायत का नया प्राथमिक विद्यालय लौथवा 2006 से तीन कमरे के भवन में चल रहा है। जी हाँ, ये मधुबनी बासोपट्टी की खबर है और इसमें छः से तीन कमरे हैं और तीनों कमरे में क्लास चल रही है। यहाँ एक सौ बासठ बच्चों को पढ़ाने के लिए एक ही महिला शिक्षक महिला शिक्षिका है। सोच लीजिए, अगर नई शिक्षा नीति के तहत कहें तो 40 या 45 बच्चे पे एक टीचर को होना चाहिए और नई शिक्षा नीति जो है 22 अगर लागू होती है तो 30 और 35 पे एक बच्चे होने चाहिए। फिर भी यहाँ पे देख लीजिए एक सौ बासठ बच्चों पे एक टीचर है, क्या होगा, कैसे पढ़ेंगे बच्चे। केस नंबर टू देख सकते हैं। जमुई के चकाई प्रखंड की बोगी पंचायत बोगी पंचायत का नया प्राथमिक विद्यालय टोला पहर 2007 छः छः कमरे के भवन चल रहा है। जी हाँ, ये खबर जमुई की है, केस नंबर टू। और 2007 से इसमें तीन कमरे थे, इसमें सात से छः कमरे हैं। तीन कमरे ही पढ़ाई के लिए हैं, यानी कि छः कमरे हैं जिसमें पढ़ाई तीन कमरे में होती है, तीन में मरम्मत की ज़रूरत है। यहाँ 175 बच्चों को पढ़ाने और स्कूल का कामकाज संभालने के लिए एकमात्र पुरुष शिक्षक हैं। सोच लीजिए, यहाँ एक सौ बासठ पे एक महिला शिक्षक, तो यहाँ 175 पे एक पुरुष शिक्षक कार्यरत हैं जो कि पढ़ा रहे हैं। कितना लोड होगा उन शिक्षकों पे, वो थोड़ा सा सोचने वाली बात है। कैसे वो पढ़ाई कर रहे होंगे, शायद सरकार को ये चीज़ दिखती नहीं है। कैसे नहीं दिखे, इसमें मीडिया वाला के भी गलत है। अगर मीडिया वाला डेली इस चीज़ को आवाज़ उठाए तो शायद कुछ हो सकता है। केस नंबर थ्री देख लीजिए, पटना जिला के धनरुआ प्रखंड के पथरहट पंचायत का प्राथमिक विद्यालय कांथी चक 2007 से तीन कमरे के भवन में चल रहा है। जी हाँ, ये भी 2007 से तीन कमरे में चल रहा है। यहाँ 59 बच्चों को पढ़ाने के लिए मात्र एक पुरुष शिक्षक हैं। यहाँ थोड़ा बच्चों की संख्या कम है, फिर भी जो अनुपात रखा गया वो अनुपात में ये भी अधिक है। तो इस तरह का शिक्षा विभाग कर रहा है कि कम बच्चों पे, सॉरी, ज़्यादा बच्चों पे एक टीचर को रख रहा है कि जैसे तैसे हम काम कर लें। तो खैर, ये जो हो रहा है पूरी तरह से गलत हो रहा है। विभाग को ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी आपके पास अड़तीस हज़ार टीचर ऐसे पड़े हुए हैं, सिर्फ उनको स्कूल अलाउड करना है, नियुक्ति पत्र देना है और वो विद्यालय चले जाएंगे। फिर भी उनको दो से तीन महीना से रोक के रखे हुए हैं, उनको नियुक्ति पत्र शिक्षा मंत्री जी नहीं दे रहे हैं। पता नहीं उनके मन में क्या है, उनकी मंशा क्या है, वो भी जग जाहिर नहीं करते। सिर्फ कहते हैं कि हम उनको, हम स्कूल में टीचरों को देखना चाहते हैं। खैर, अब आते हैं मेन पॉइंट पे। देख लीजिए, इस खबर को पंकज कुमार सिंह की तरफ से प्रकाशित किया गया और खबर पटना से छप के आ रही है। यहाँ पे देख सकते हैं कि बिहार के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की घोर कमी है। जी हाँ, ये सबको पता है। लगभग जितने भी बिहार के टीचर हैं या शिक्षक अभ्यर्थी हैं या काउंसलिंग की वेट कर रहे हैं या फॉर्म भरने के सोच रहे हैं, उनको भी ये पता कि बिहार में टीचरों की कमी है। अब कमी नहीं, भारी कमी है। पहली से बारहवीं कक्षा तक स्कूलों में तीन पॉइंट पंद्रह लाख शिक्षकों के पद रिक्त हैं, जिसका असर है कि तीन हज़ार दो सौ छिहत्तर प्रारंभिक स्कूल एक एक और बारह हज़ार पाँच सौ सात स्कूल दो दो शिक्षक के भरोसे चल रहे हैं। जी हाँ, ये सोच लीजिए, प्रारंभिक में अगर जो स्कूल है तीन हज़ार दो सौ छिहत्तर, इसमें इतने बच्चे हैं कि एक टीचर पे चल रहा है। तीन हज़ार से ऊपर का जो स्कूल है एक टीचर पे ये स्कूल चल रहा है। वहीं दो टीचर पे चलने वाले स्कूलों की संख्या बारह हज़ार पाँच सौ सात है। दोस्तों, सोचने वाली बात है।
यानी बारहवीं तक के कुल अठहत्तर हज़ार एक सौ छियानवे स्कूल में करीब 20% स्कूल एक या दो शिक्षकों के भरोसे चल रहे हैं। कोरोना की दूसरी लहर के बाद स्कूल तो खुल गए, लेकिन शिक्षकों की कमी बनी हुई है। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल है कि सरकारी स्कूलों के बच्चे कैसे पढ़ेंगे, कैसे इन्हें गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिलेगी। अब क्या कहते हैं माननीय शिक्षा मंत्री, उनका जवाब देख सकते हैं। हम चाहते हैं कि जल्द शिक्षक बहाल हो ताकि कमी दूर हो। तो बहाल करने का सारा चीज़ तो आपके हाथों में है माननीय शिक्षा मंत्री जी। तीन हज़ार दो सौ छिहत्तर प्राथमिक स्कूल मात्र एक शिक्षक के भरोसे है, कैसे मिलेगी अच्छी शिक्षा? यह सही है कि स्कूलों में शिक्षकों की कमी है, इसे दूर करने के लिए ही नई बहाली की जा रही है। हमारा लक्ष्य है कि जल्द शिक्षक बहाल हो बहाल हो जाएं ताकि कमी दूर हो जाए। ये सवाल माननीय शिक्षा मंत्री से पूछा जा रहा है और उनका जवाब दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है कि शिक्षक छात्र अनुपात राष्ट्रीय स्तर पर वन दशमलव छब्बीस है तो बिहार में एक दशमलव छप्पन है, क्यों? मानक के अनुसार तीस बच्चों पर एक शिक्षक आदर्श है, चालीस बच्चों पर एक शिक्षक काम चलाऊ स्थिति मान सकते हैं। यह सही है कि हमारे यहाँ एक शिक्षक पर औसतन से अधिक बच्चे हैं। बहाली के बाद स्थिति ठीक हो जाएगी। <coughs> 2015-16 के बाद तो शिक्षकों की बहाली नहीं हुई है, जबकि लोग रिटायर हो रहे हैं। हर साल शिक्षकों की बहाली करने का लक्ष्य है, जो भी कमी है हो रिक्ति तुरंत भर ले। अभी प्रारंभिक स्कूलों में नब्बे हज़ार सात सौ बासठ शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया चल रही है। छठे चरण के तहत हाई स्कूलों में शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया चल रही है, फिर सातवें चरण की बहाली शुरू होगी। क्या बिहार में सरकारी स्कूलों के बच्चे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा में से दूर ही रहेंगे? अभी प्रधानाध्यापक व प्रधान शिक्षक का नया समंग बनाया गया है। इसकी नियुक्ति के बाद स्कूलों में अनुशासन सहित गुणवत्तापूर्ण पढ़ाई होगी। तो ये स्टेटमेंट माननीय शिक्षा मंत्री जी का आया है दोस्तों, जो कि हमने आपको बताया। और भी कुछ अपडेट आएगा तो वो अपडेट हम आपको ज़रूर देंगे। पर ये वीडियो आपको कैसा लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को इतना शेयर कीजिएगा, इतना शेयर कीजिएगा, हर एक टीचरों के पास ये वीडियो ज़रूर जाना चाहिए, ताकि वो कल होके ये प्रश्न माननीय शिक्षा मंत्री से ज़रूर पूछें कि आखिर बिहार की शिक्षा व्यवस्था को ख़राब करने में किसका हाथ है, बिहार सरकार का या शिक्षा मंत्री का। ये प्रश्न आप अगले किन्हीं से भी ज़रूर कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।